मैंने सुना कि कुछी दिन पहले कुछी दिन पहले यहां प्रधानमंत्री जी आये थे पाथ साल से प्रधानमंत्री है दोहजार चौदा में एक के बाद एक वाइदे करते थे दो करोड युवाओं को रोजगार किसानों को सही दाम 15 रुपए बैंक अकाउंट में कुछी दिन पहले आये क्या उन्होंने रोजगार की बात की कुछ बोला रोजगार के बारे में यह जो यहां फैक्ट्रिया बंद हुई है इसके बारे में कुछ बोला प्रधानमंत्री जी किसान को जो पहले सही दाम की बात करते थे यहां जो खरीदी नहीं हो रही है उसके बारे में प्रधानमंत्री ने कुछ बोला नहीं बोला पंद्रा लाग उसके बारे में कुछ भोला आपको बताया कि भई मैं फ्रेया प्रटा के बात की थी माफी मांगता हूँ नहीं दे पाया इस बार दूंगा ये नहीं बुला नहीं बुला युवाज जो भटब रहे हैं हर प्रदेश में जा रहे हैं डून रहें रोजगार डून रहें अच्छा उनके बारे में बोला पहले कहते थे 2 करोड यू वहाँ को रोजगार इस बार बोला कि ना कि क्या हो गया है कि अच्छा अनिल नंबानी का नाम लिया नहीं लिया ना नीरव मोदी, मेहुल चौकसी विजय मालिया, ललित मोदी इन्ता नहीं लिया ना तुब देखिए वो जूटे वाइदे करते हैं हम सच बोलते हैं तुम्हें यहां आया हूँ और आपने चार साल पहले, पांच साल पहले देश की जनता ने जो पंद्रा लाग की बात बोली नरेंद्र मोदी ने काफी लोगों ने उसको काफी लोगों ने उसको सुना और कहा हाँ भाई बात तो सही बोली हर रोज हम देखते हैं अमीर लोगों को पैसा दिया जाता है उनका कर्जा माफ होता है तो ये जो नरेंद्र मोदी आया है पंद्रा लाग की बात की है बात तो सही है आपको भी लगा होगा मुझे भी लगा मैंने भी सोचा कि ये पंद्रा लाग की बात जो कर रहा है बात तो सही है चूट बोल रहा आइडिया ठीक है, गरीबों के बैंक अकाउंट में पैसा डालना, अच्छा लगा, मगर जूट बोल रहे हैं, अब पांच साल से हम देख रहे हैं, कभी अभानी, कभी अधानी, हर रोज अगबार में किसी को छे एरपोर्ट मिल जाते हैं, किसी को किसानों का बीमा का पैसा मि मैंने सोचा, कि हम भी इसके बारे में कुछ करें, तो छे महीं ने पहले मैंने कॉंग्रेस पार्टी के जो एकॉनोमिस सेंटिंक टैंक हैं, उनको बुलाया, और मैंने का देखिए, कि चोकिदार जी जो है, यह जब हर भाशन में कहते थे पंद्रा लाग रुपे दूंगा, पंद्रा लाग जूट है, मुझे आप बताईए, अगर हम हिंदुस्तान के 20 प्रतिशत लोगों के बैंक अकाउंट में पैसा डालना चाहें, तो बिना अर्ध व्यवास्ता को नश्ट किये हम कितना पैसा डाल सकते हैं, और मैंने उनसे का कि मैं लंबे वाशन नहीं सुनना चाहता, जूट नहीं सुनना चाहता, मैं थियरी नहीं जानना चाहता, किताब नहीं देखना चाहता, मुझे एक नंबर चाहिए, नंबर, मतलब इतने रुपे हिंदुस्तान की सरकार, हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में डाल सकती, बस मुझे न मेरे पास वापिस साहे मुझे कागज दिया और कागज पे एक नंबर लिखा हुआ था 72,000 रुपए हरसा यह पंदरा लाग की सच्चाई पंदरा लाग जूट सच्चाई इतनी खुबसूरत नहीं होती जूट इतनी खुबसूरत नहीं होती पंदरा लाग का जूट 72,000 रुपए की सच्चाई उसको दूसरे तरीके से बोलता हूँ पांच साल के अंदर तीन लाग 60,000 रुपए अच्छा नंबर है 15,000 रुपए नहीं है मगर अच्छा है तो हमें एक नई योजना बना रहे है उसका नाम नियाई योजना है पुलवा में हलमरा हुआ एर फॉर्स के विमानों ने पाकिस्तान में जाकर बम गिरा बहादूरी दिखाई प्रधान मंत्री कहते हैं मैंने किया आपने किया आपने किया राइफल पकड़के जाके दिखाओ ज़रा पाँच मिनट राइफल पकड़के खड़े हो जाओ जैसे हमारी CRPF के लोग खड़े होते अरे छोड़ो बस में जाके दिखादो जम्मू कश्मीर में अकेले बस में जाके दिखादो मैंने किया क्या किया एर फॉर्स ने बम गिराए CRPF के जवान शहीद हुए नहीं नरेंद्र मोदी ने किया रेस कोज रोड में बैठके किया मैं आपको बताता हूँ नरेंद्र मोदी ने क्या किया एर फॉर्स को राफाइल का हवाई जहाद करीदना था दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट 126 हवाई जहाद हाई टेकनोलोजी हवाई जहाद UPS सरकार ने कहा हिंदुस्तान एरोनौर्टिकल लिमिटिट इस हवाई जहाद को बनाएगी हिंदुस्तान में बनाएगी फ्रांच के लोग बहाना बना रहे थे नहीं हम फ्रांच में बनाएंगे प्रधान मंत्री मन्मोन सिख जी ने का नहीं, फ्रांस में नहीं बनेगा हिंदुस्तान में डुनिया का सबसे बड़ा कॉंट्रैक्ट है फैक्टरी हिंदुस्तान में, महराष्टरा में, करनाटक में, टमिल नाडू में, राजिस्तान, मध्य प्रदेश, कहीं एंजिन बनेग कहीं बॉडी बनेगी हवाई जहाज के, कहीं रेडार बनेगा, कहीं हत्यार बनेगा, लाखों युवाओं को रोजगार मिलता, हवाई जहाज का दाम 526 करूर रुपए एक हवाई जहाज के लिए, नरेंद मोधी जी प्रधानमंत्री बनते हैं, फ्रांस जाते हैं, चेक कर ली चोकिदार मालिक को फ्रांस ले जाता है, बॉस को फ्रांस ले जाता है, अने लंबानी को, फ्रांस का राश्ट्रपती कहता है, कि नरेंद्र मोधी ने मुझे साफ बता दिया, एचेल हवाई जहाज नहीं बनाएगी, पांचसो अबिस का छोड़ो, सोलह सो करोड रुपए का खरीदा जाएगा एक हवाई जहाज, और ये जो मेरे साथ आए हैं, अने लंबानी जी, इनको कॉंट्रेक्ट दिया जाएगा, मैंने कहता है, फ्रांस का राश्ट्रपती कहा होलेंड नाम हैं इंटरनेट पे देख लीजे, होलेंड, मोधी, अने लंबानी सर्च कर लीजे, पता लग जाएगा आप, उसने क्या कहा, सीबी आइ डिरेक्टर कहता है, चौकीधार की इंक्वाईरी मैं करूँगा, चोरी की हैं, डेड़ बजे रात को चौकीधार, सीबी आइ के डिरेक्टर उसको निकाल देता है, सुप्रीम कोड कहता है, इसको वापस लाओ, वापस आता है पांच घंटे बाद, फिर से चौक मिनिस्ट्री के लोग फाइल पे लिखते हैं कि नरेंदर मोदी ने डायरेक्ट फ्रांस के साथ नेगोशियेशन किया आठ साथ से नेगोशियेशन चल रहा था नरेंदर मोदी ने सब रद कर दिया अपने मित्रों को कॉंट्राइक देने के लिए सीधा उसने फ्रांस के सरकार से और दासोर कंपनी से सौधा कर लिए डिफेंस मिनिस्टर के डॉक्यूमन्स में लिखा है इसलिए पहले नारा हुआ करता था अच्छे दिन आएंगे अब नारा है चौकिदार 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 पाँच साल में अगली बार यहां आएंगे मेरी तरफ से उनसे दो-तीन सवाल पूछ लेना दो करोड रोजगार का क्या हुआ पंद्रा लाक रुपे का क्या हुआ किसारों को सही दाम देने का क्या हुआ यह पूछ लेना पार्लिमंट हाउस में डेर घंटा यह चार सवाल राफाइल के बारे में मैंने पूछे अने लंबानी को क्यूं मिला उसने कभी हुआईजास नहीं बनाया तीस हजार क्रोड रुपे उसकी जेब में क्यूं डाले एचेल सतर साल से हुआईजास बना रहा है आपने उससे क्यूं छीना हिंदुस्तान में क्यूं रहा है हवायजास फ्रांस में डेड़ घंटा न अरेνदर मोदी ने जवाब दिया राफाइल की बात Kang a कभी यूस देखें कभी इब आप आप लेकर लेकर पने रहे जवे यूंकरें आठ्मन हमना इन नहीं मिला पाए तो आपको निर्ने लेना है, आप दो हिंदुस्तान चाहते हो एक, मेरा कहना है, एक हिंदुस्तान होना चाहिए, उसमें सब को नियाए मिलना चाहिए, किसानों की जगे होनी चाहिए, उनका कर्जा माफ होना चाहिए, उनकी बात सुनी जानी चाहिए, उनको दाम मिलना चाहि मरसेडीज गाड़ी का प्रवेट हवाई जहास का लाखों को रोड का, राफाइल कॉंट्रैक का, अनी लंबानी का, दूसरा किसानों का, मजदूरों का, बेरोजगार युवाओं का, माताओं बहनों का, दो हिंदुस्तान हम नहीं होने लेंगे, इसलिए हम आपके लिए निया योजना ला रहे हैं, इसलिए मैं आपको सा मिल रहा है, देख लो, स्वास्त में, शिक्षा में, पूरा का, पूरा प्राइवेटाइज़िशन कर दिया है, इमार याई की जरुट होती है, ऑपरेशन की जरुट होती है, लाख होनों पर जेपने का, जेप से निकाल कर, उनी पद्राभी इसनों को गुदू, गरीब यक्ति इलाज नहीं करा सकता हिंदुस्तान में, बच्चे को युनिवर्सिटी, कॉलेज में भेजना, एंजिनियर बनाना है, डॉक्टर बनाना है, लोयर बनाना है, प्राइवेट कॉलेज में भेजो, पंदरा लाग, बीस लाग रुपे पहले निकाल, क्यों? आपका पैसा नियाई योजना में डालेंगे, नए हस्पताल बनाने में डालेंगे, स्कूल, कॉलेज, युनिवर्सिटी बनाने में डालेंगे, यह फरक है मेरून में.